तो युवतियां जो अभी गर्ल्स हैं, टीनेजर्स हैं, उनके लिए ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है। और खासकर वो गर्ल्स जो अपना वजन कम करने के भूत पर आई हुई हैं, उन्हें इनकी बात जरूर सुननी है। और वजन कम करने के जो तरीके आप अप्लाई करते हैं अपने लिए, उसका रिजल्ट क्या होगा वो इनसे पूछेंगे। इन्होंने भी अपना वजन कम करने के लिए एक भूत जगाया था अपने अंदर, और आज देखो ये क्या हाल हो गया है। ये देखो, ये जो पैर देख रहे हैं ना, ये सब मोटे हो गए। और थोड़ी खड़ी होना, एक मिनट रुको, इतना अगर इनको देखो तो इनसे ज्यादा कोई स्मार्ट, कोई कहते हैं ना विश्व सुंदरी ही नजर आएंगी है। अब विश्व सुंदरी कैसे खड़ी हो रही है देखो,
गॉड।
हो पाए खड़े, है ना? थोड़ा चल के दिखाना विश्व सुंदरी। वापस आ जाओ, चलना बहुत मुश्किल हो गया है, है ना?
जी, चलना उठना बैठना ना सब, सोना भी सोना भी।
चलना उठना बैठना सब बहुत मुश्किल हो गया है, सोना भी मुश्किल हो गया है। और कितने कितने इंजेक्शन आपने लिए हैं।
इंजेक्शंस की तो बात अगर पूरी पीछे से ली जाए, मैं बोलना शुरू करूँ?
अब पूरी कहानी में ये सब सुनना इनकी बात कि ये जो कॉमन बच्चे आज डाइटिंग करते हैं, पागलपन की डाइटिंग करते हैं, पागलपन की डाइटिंग करते हैं, उन बच्चों को ये देखना बहुत जरूरी है, उन गर्ल्स को देखना बहुत जरूरी है जो कहती है मेरा वजन कम होना चाहिए, मेरा वजन कम होना चाहिए, घी छोड़ देती हैं, पता नहीं क्या क्या छोड़ देती हैं, और उसके बाद में हालत बेहाल हो जाती है।
हाँ
तो आप जरा अपनी कहानी सुनाओ, किस उम्र में आपको ये भाव जागा और क्यों जागा?
जी, मेरा नाम शालिनी है।
हम्म
Right now I am fifty three years old, लेकिन ट्वेंटी इयर्स की एज में मेरा जैसे रिश्ता तय हुआ तो उसमें मेरे को लगा कि चलिए अब थोड़ा प्लम्प साइड पे हूँ मैं। I was not a very heavy girl, but मुझे लगा चलिए थोड़ा वेट घटाते हैं। तो उसी टाइम में, उन दिनों में नाइनटीन नाइन्टी वन में जिम के कॉन्सेप्ट स्टार्ट हुए थे। एंड जो आजकल ट्रेनर्स होते हैं, we did not have trainers at that point of time. तो फिर uh, पहले तो एक्चुअली स्टार्ट किया गया yoga ट्रेनर से, घर में yoga टीचर आते थे। I used to do proper yoga. Then फिर भी हाँ, yoga ट्रेनर आता था एक, वो एक अंकल थे उस ज़माने में, तो ही यूज टू कम, वो तो बहुत अच्छे थे।
अच्छा, घर में yoga ट्रेनर आते थे। हम्म
फिर भी दिमाग में ये था कि नहीं पता नहीं इन अगर वहाँ जाऊँ तो वो बात तो सात किलो करीबन फर्स्ट वीक में, जो कहते हैं एट के जी से आसान होता है घटाना, तो सेवन के जी शायद घटना शुरू किया।
हम्म एक सप्ताह में आपने एक महीने में सेवन के जी कम कर दिया, वो कैसे कम किया?
नहीं, एक महीने में, एक महीने बड़ी, हाँ बड़ी बड़ी बढ़िया डाइट उस वक्त थी। मैं सिर्फ एक कटोरी दलिया, इतनी बड़ी कटोरी होती थी, उसमें नो चीनी, और या फिर एक दिन सूजी की खीर, एक दिन दलिया दूध में मेरी मदर बना के रेडी रखती थी।
हम्म
जैसे ही वो सर जाते थे। वो मेरा पक्की डाइट थी। That was my only breakfast in the morning, no no fruits, no nothing, I don't remember.
अच्छा, Fruits भी नहीं लेती थी और घी,
शायद नहीं। घी तो मैंने अपनी लाइफ से शायद सातवीं क्लास से बाहर कर दिया था।
सातवीं क्लास से घी बाहर कर दिया था।
जी जी हाँ, हम लोग आ, मतलब जैसे पेरेंट्स होते हैं, हम लोग पंजाबी हैं पीछे से, तो वो लोग तो घी पी पी के बड़े हुए हैं।
हाँ
वो लोग कहते थे भाई हम लोग तो कटोरी पीते थे घी के। तो जब तक सेवेंथ क्लास में मैं बारह साल की थी, सेंट थॉमस स्कूल दिल्ली की पढ़ी हुई हूँ, लेकिन हमारे लोग वो साइंस की तरफ जा रहे थे या I don't know वो प्रोपागेंडाज हो गया, उस वक्त इतनी एज नहीं हो।
हाँ, मतलब आप साइंस आप साइंस की पढ़ाई कर रही थी बारहवीं में, इलेवेंथ ट्वेल्थ में मेडिकल स्टूडेंट थी।
बाद में हाँ इलेवेंथ ट्वेल्थ में हाँ मैं मेडिकल स्टूडेंट थी बनने वाला, हाँ मैं बहुत ही ब्रिलियंट स्टूडेंट थी, मतलब स्कूल टाइम में भी और यूनिवर्सिटी लेवल पे भी।
अच्छा
अगर मैंने बी एस सी ऑनर्स किया हुआ है तो मैंने रिकॉर्ड तोड़ परफॉर्मेंसेस रही हैं मेरी।
अच्छा, हम्म
जी मेरी पढ़ाई में मैं बहुत ब्रिलियंट रही हूँ और आ, आ, मतलब जिसको कहते हैं स्कूल और कॉलेज के नाम रोशन किए मैं उन लोगों ने।
हम्म, किया है आपने।
जी बिल्कुल, मेरे अखबार में भी अगर टेंथ से सेहत के मामले में बहुत ही पीछे हूँ, और अगर टेंथ स्टैंडर्ड में बात करूँ, अपनी तारीफ पे आऊँ तो फिर हंड्रेड में से नाइन्टी नाइन मार्क्स संस्कृत में आए हुए हैं।
हाँ, और सेहत का नाम भी रोशन किया है आपने। इतने मार्क्स आते थे, मतलब समझ आ रही है हाँ कि वो जो पढ़ने में बड़ी तेज सुपर, घी खाने में उतनी खत्म और डाइटिंग करने में गुरु।
जी जी नाइन्टी नाइन आए हुए हैं, समझ आ उतनी खत्म। और फिर डाइटिंग डाइटिंग बीस साल की उम्र में स्टार्ट, डाइटिंग के बाद में हाँ वो जो बात बीच में रह गई, वो जो कटोरी दलिया, उसके बाद आ, मुझे लगा कि चलिए और वेट घटाते हैं, तो जिम जाना शुरू किया।
अपना डाइटिंग वाली बताओ वो जरा, क्या जो लड़कियां गलती करती वो वाली बात बताओ।
और जिम हाँ, तो मेरा अगर yoga ख़त्म हो रहा है पौने सात बजे सुबह, तो उसके बाद थोड़ा रेस्ट वेस्ट करना, और अगर न बता सकूँ तो अपने ही घर के कुछ आंगन में पोचा मारना आठ बारी।
अच्छा
I hope nobody laughs है।
अच्छा अच्छा, मतलब आठ बारी पोंछा मारना शुरू किया।
उतना बड़ा इतना बड़ा एरिया होगा ज़रूर मेरे आंगन का।
अच्छा, उसको आठ बार पोंछा मारती थी, मतलब वजन कम करने का भूत था पूरा।
हाँ आठ वो जी आजकल के लोग शायद नहीं समझेंगे, हमारे टाइम में कहते थे जो पोछा मारता है उनका, क्योंकि हम लोग इस इस हिस्से से भारी हैं, हिप से भारी हैं, तो वो करते हिप्स के हाँ भारी होता है।
अच्छा, हिप्स से जो है वो भारी थे, जो ये भी कॉमन गर्ल्स को होता है, हिप्स ये वाले एरिया बहुत भारी होता है। हाँ,
मगर मैं फिर भी नहीं, बुरा नहीं मानेगा, आपके जैसी भी नहीं थी मैं कभी भी, फिर भी भारी ऐसी होंगी शायद, या इनसे थोड़ी सी ज़्यादा हो, पता नहीं क्या माइंड में था मेरे।
अच्छा अच्छा, हम्म
उसके बाद मेरी मदर मुझे स्पेशली जिम लेके जाती थी, करोल बाग में उटानी करके जिम था, वहाँ पे मैंने अगर एक घंटा जिम है, I used to exceed that limit also like an idiot, I used to exercise.
हम्म,
और वो जो ब्रिक्स होती हैं उसमें वेट की ब्रिक्स कहते हैं, बढ़ाती रहती थी मैं।
ब्रिक्स भी बढ़ाती थी आप,
I used to exert myself like hell,
मतलब एक तरफ आप खा नहीं रही थी और दूसरी तरफ आप अपनी exercise को डबल कर रही थी।
खा नहीं रही थी। हाँ जी। उसके बाद अगर मैं एक बजे तक घर लौट आती थी, जो मुझे मेरी यादें हैं, क्योंकि चौबीस पच्चीस साल पुरानी, नहीं बत्तीस तैंतीस साल पुरानी यादें हैं, तो मैं एक रोटी, मेरी मदर का थोड़ा हाथ बड़ा था, एक रोटी बिना घी के, एक खीरा, that was my diet.
हम्म हम्म, अच्छा, एक रोटी और एक खीरा बस।
जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, मुझे उस ज़माने में, मतलब हम पंजाबी, again I will repeat myself, मैं दही खाती थी, शायद मैंने सब्जी खाई हो, मुझे याद बहुत आ नहीं रहा, शायद शायद मैंने पक्का एक खीरा खाया है, पक्का खीरा खाया है, और मुझे याद नहीं आ रहा।
सब्जी, मतलब आपने हरी सब्जी कभी खाई हो याद ही नहीं आ रहा।
और शायद रात का खाना भी ऐसा वैसा ही था।
तो ये सब मैंने खींचा।
खाते ही नहीं।
लेकिन मैं बता दूं फिर से कि मैं हद से ज़्यादा निरुलास, हमारे जो आजकल तो बहुत कुछ आ गया, निरुलास की फ़ैन थी, तो आइसक्रीम बहुत शौकीन थी।
हम्म।
उस पीरियड में मैंने, ब्रदर ने मुझे ये कहा अब तो आप शादी होके जा रही हो तो भाई एक बारी तो आइसक्रीम खा लो। मैंने आइसक्रीम को भी नहीं खाया।
नहीं खाई।
वो कुछ पीरियड था, वहाँ इतनी भी नहीं खाते थे जो आजकल की जनरेशन बहुत खाती है।
उससे पहले आप आइसक्रीम खाती थी? अच्छा, आइसक्रीम क्यों नहीं खा रही थी आप?
I will not, बस ये मीठे के चक्कर में मीठा और शायद फैट नहीं गया।
अच्छा, मीठा है आइसक्रीम इसीलिए, मतलब मीठा बंद, घी तेल बंद,
आ, आजकल की जनरेशन, चाहे मुझे मतलब मैं इसे एक्सप्लेन करूंगी, ये जनरेशन जैसे हमारे टाइम में जंक फूड के नाम पर शायद समोसे होते थे, गुलाब जामुन होते थे, मेरे टाइम में पिज़्ज़ा बर्गर आ चुके थे निरुलास के, लेकिन इतने सारे विम्पीज वगैरह तब आया था बाद में।
पर आपने ये सब नहीं खाए।
हमने कहा उस उस पीरियड में तो बिल्कुल भी नहीं।
अच्छा,
उस डेढ़ साल में फिर मैं शादी हुई, प्रेगनेंसी है, उसमें भी अगर डॉक्टर्स के पास जा रहे हैं तो डॉक्टर्स भी आ, मुझे हाइपोग्लाइसीमिया हो गया था। हाइपोग्लाइसीमिया का मतलब होता है आपकी शुगर नीचे चली जाए।
हाई शुगर का लेवल डाउन होना, क्योंकि exercise एक्सेस हुई और जो आवश्यक पोषक तत्व थे वो लिए नहीं, फल खाया नहीं और दही लिया, मतलब दूध लिया नहीं और घी लिया नहीं, मतलब आउट था।
हाँ, नहीं लिए, हाँ नहीं, घी तो बिल्कुल मेरी लाइफ से आउट था।
जो आजकल गर्ल्स करती हैं, बताओ ये बात कि गर्ल्स मत करना ये।
और बिल्कुल हाँ, घी is something very important. उसके बारे में आजकल अगर आप लोग इंस्टाग्राम पे रील्स और whatever, if you are into all that, if आजकल के dietitians they are putting lot of pressure कि we should consume at least one teaspoon. Even the Malaika Arora अपना दिन स्टार्ट करती हैं, if you want to take follow that lady, Malaika Arora को तो सभी जानते हैं, तो एक चम्मच घी जो सलमान खान वो सुबह मॉर्निंग में ग्लास में मैंने सुन रखा है और शायद उनका वीडियो भी देखा है।
हम्म हम्म
लाइक घी इसलिए है कि आपके इंटेस्टाइन्स को वो सॉफ्ट करेगा, हाँ लुब्रिकेंट चाहिए।
इंटेस्टाइन जॉइंट्स को लुब्रिकेंट चाहिए, कहां से मिलेगा, कहां से मिलेगा?
और अगर जित जितना अगर हम आयुर्वेद में जाते हैं तो वो कहते हैं जितना आपके बॉडी में टॉक्सिन या जिसको आम्र कहते हैं, बिल्कुल
अब मतलब अब तो आप भाषण दे रही हो, मतलब आज वाली जो समझ में आ गया है, पर वो वाली बात बताओ जो गर्ल्स कम कर, गड़बड़ करती हैं।
उस उम्र में नहीं आया, उस उम्र में। फिर वही प्रेगनेंसी में जो बात बीच में रह गई, हाइपोग्लाइसीमिया था, डॉक्टर्स को मुझे टॉफीज देनी पड़ी because I was almost, मैं गिर गई थी चक्कर खा।
हम्म अच्छा, मतलब कोलैप्स हो गई आप एकदम।
हाँ, डॉक्टर के पास चेकअप के लिए गई थी, मेरा शायद सेवेंथ मंथ था, तो उन्होंने बोलना कि भाई ये बहुत गलत बात है, आपका वेट भी नहीं बढ़ता, हार्डली
हम्म हाँ, प्रेगनेंसी में वेट बढ़ना चाहिए जो आपका नहीं बढ़ रहा था।
बढ़ना चाहिए। हाँ, बढ़ नहीं रहा था, तीन महीने तो बढ़ ही नहीं रहा था। और उसके बाद फिर थोड़ा बहुत समझाते बुझाते, तो मतलब इस पूरे पीरियड को बीस साल की उम्र से लेके साढ़े इक्कीस तक ले लीजिए, डेढ़ साल मैंने चीनी टच नहीं की। उसके बाद थोड़ा बहुत फिर मेरे कोई अबॉर्शन, फिर कोई प्रॉब्लम्स और आई हैं लाइफ के अंदर। खैर हाँ
अच्छा, नहीं, लेकिन आपने बताया था कि प्रेगनेंसी के डिलीवरी के बाद जो घी वगैरह खाते हैं तो,
हाँ, डिलीवरी के बाद भी जैसे मदर्स के घर से आता है, पिंजीरी बोलते हैं शायद उसको, उसमें आपका गोंद होती है, वो भी भेजी जाती थी और मदर बहुत केयरिंग थी।
हाँ पंजीरी बोलते हैं, घी गोंद वगैरह सब होता है, वो सब आपने कुछ नहीं खाया,
जी जी, मैं हाँ मैं सबकी लाडली थी, बहुत कुछ कहाँ कहाँ से आता था, बट मैं कहती थी सब हटा दो, सब लोग दूसरे लोग खा लेते थे।
सब दूसरे खा लेते थे। और आप आप पपीता आप पपीता में लगी हो तो घिया में लगी हुई थी।
हाँ, उस टाइम भी मैंने घिया खाया है। हाँ, घिए की रोटी मेरी ननद थी, वो घिया बना देती थी मुझे, और रोटी, मुझे वो इतना याद नहीं है।
मतलब जब शरीर को आवश्यक पोषक तत्व चाहिए उस समय पर आज की जनरेशन घी नहीं खाती, पजीरी नहीं खाती, मैं मोटे ना हो जाऊं, है ना, जो चीज खानी चाहिए वो नहीं खाती है।
घी बहुत है, बिल्कुल बिल्कुल, वो जॉइंट्स के लिए ज़रूरी होता है, उसमें गोंद होती है, उसमें कैल्शियम इम्पोर्टेंट होता है, वो सब मैंने नहीं खाया।
बिल्कुल, बहुत जरूरी था। हम्म जी। अब मैं एक चीज और शेयर कर रहा हूं, इस सब के बाद आपकी बॉडी में पेन आया, जरा वो वाली शेयरिंग करो, कैसा पेन आया हो?
जी। आ, मुझे एक तो बीच में फ्रैक्चर हुआ था छब्बीस साल की उम्र में, वो भी एक बात है जो समझनी चाहिए आजकल की जनरेशन को, because I was malnourished, because मेरी बॉडी में जान नहीं थी या मैं कम खाती थी, तो वो अचानक बस तीन सीढ़ी से गिरने से हड्डी टूट गई।
हाँ, तीन, समझ आ रही है क्यों गिरी, क्यों टूटी हड्डी?
तीन सीढ़ी।
क्योंकि शरीर में विटामिन डी नहीं रहा, कैल्शियम नहीं रहा, पोषक तत्व तो नहीं रहे, तो भाई गिरना ही था और टूटना ही थी हड्डी, इसलिए टूटी।
जी बिल्कुल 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 टूटी। फिर फिर उसके बाद फिर तीन महीने छः महीने तक जिम नहीं जाते, मैं तीसरे महीने फिर जिम चली गई
उसके बाद फिर क्या हुआ? शुरू की जिम कर दिया, मतलब भूत पक्का पूरा भूत आया हुआ था।
पक्का। फिर जिम, फिर एक्सर्शन, रेस्ट का पता नहीं, मैरिड लाइफ की कुछ अपनी अपनी टेंडेंसीज होती है, कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं, जॉइंट फैमिली थी।
हम्म हम्म
then अट्ठाईस की उम्र में पैर की uh, बनावट टेढ़ी होनी शुरू हो गई, राइट पैर, राइट पैर
टेढ़ी होना शुरू हो गई राइट पैर की अट्ठाईस साल की उम्र के अंदर, बयासी नहीं अट्ठाईस साल की बात बोल रहा हूं मैं।
अट्ठाईस साल की उम्र में, अट्ठाईस
हाँ जी,
अट्ठाईस साल में फिर डायग्नोज किया गया, उसको कहते हैं reflex sympathetic dystrophy R S D, जो एम्स के डॉक्टर्स ने डायग्नोज किया।
बहुत खतरनाक बीमारी होती है ये।
उसमें आ, आ, उसमें बॉडी इम्पल्सेस भेजती है, ब्रेन के सिग्नल्स, आपका पैरासिम्पैथेटिक और सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम इन्वॉल्व होता है, वो बॉडी ले नहीं पाती थी।
हाँ,
मतलब बॉडी फास्ट इतनी है ब्रेन कि ये करना, ये करना, ये करना, ये करना, जिम जाना, काम करना, सीढ़ियाँ उतरना, लेकिन बॉडी साथ नहीं दे रही थी, साथ दे नहीं रही थी।
ले नहीं पाती है। हाँ, नहीं साथ दे रही,
तो वो चेंज हो गया आर एस डी, जिसमें पैर का हिस्सा काम करना बंद होना शुरू बंद होना शुरू हो गया।
बंद हो गया। अच्छा,
आज भी जॉइंट यूं जैसे सबके हिलते हैं, मैं डांस नहीं कर सकती किसी भी टाइम से।
वो ऐसा होता है। और ये दर्द उसी समय आया ही जो आपके जॉइंट्स में, और कैसा दर्द था थोड़ा बताना।
जी बिल्कुल बिल्कुल, वो वाला पैर, वो इतना पेन होता था कि पैर की हड्डी में अल्टीमेटली जो पेन स्पेशलिस्ट होते एम्स के, उनको इंजेक्शन लगाना पड़ा पैर की साइड की हड्डियों में।
हाँ,
तो उस टाइम में शायद एक एक करके लगता था, एग्जैक्ट नहीं मुझे मालूम, शायद मंथली लगता था या पंद्रह दिन में लगता था, और वो हड्डी के अंदर लगता था।
और कितने इंजेक्शन लगाए? हाँ,
और साथ में कहा जाता कि शालिनी आज शाम को छह सौ एम जी की ब्रूफेन खा लेना,
छह सौ एम जी मतलब पचास एम जी सौ एम जी नहीं, छह सौ एम जी की ब्रूफिन, भयंकर पेन किलर की बात कर रही है वो वो खा लेना,
वो खा लेना था, नहीं तो और चीखें मारोगी बाहर गली तक आवाज़ जाती, इतना ज़ोर से दर्द होता था। फिर वो पीरियड सहा मैंने, फिर ज़्यादा ज़्यादा था, और उस पर बैंडेज बांध के भेजते थे घर।
मतलब इतने ज्यादा दर्द, भयंकर दर्द थे। और वो आपने मुझे शेयर किया था कि जैसे कैंसर में दर्द होता है वो,
आपने मैंने एक्चुअली अभी पिछले साल ही एक मूवी देखी थी मैंने, डॉक्यूमेंट्री नेटफ्लिक्स पे, उसमें मुझे पता लगा कि आर एस डी को इंडिया में लाइक रिफ्लेक्स सिंपैथेटिक डिस्ट्रोफी, लेकिन अमेरिका में इसको सी आर पी एस कहते हैं। यानी कि अगर एम्स के डॉक्टर्स भी अभी बैठेंगे बात करने तो शायद वो यही कहेंगे सी आर पी एस, उसका pain is compare to cancer का पेन।
I can't tell you. तो वो झन्नाट होती थी और पूरी टांग में जो वेव्स जाती थी।
बहुत।
फिर शायद बोला जाए सुसाइड की कोई सुसाइड की कोशिशें भी की गई हैं, दर्द बहुत होता था।
हाँ बिल्कुल, क्योंकि ये आपने शेयर कर रही हो, आज की लड़की कॉमन यही करना चाहती है।
हाँ, और फिर तीस साल की, हाँ
वो जो पतले को अपने को करने की कोशिश करती है, जब हालत ऐसी होती है, आप तो बच गई।
तीस साल की उम्र में फिर मैंने एक्चुअली मुझे इंजेक्शन्स लगे हैं बैकबोन के अंदर, उसमें एक पार्ट को शायद एग्जैक्टली डॉक्टर्स तो बताते ही नहीं ना क्या कर रहे हैं, तो वहाँ पे उल्टा लिटा के छः इंच की सिरिंज होती है मंगाई जाती थी जी, छः इंच की सिरिंज हमें खरीदनी होती थी, और उसके आगे जो भी वो मेडिकेशन हमें लेके जाना होता था एम्स में, तो वो इंजेक्शन लगाते थे बैक में।
छह इंच की सिरिंज, हाँ
और वो अप्रैल टू थाउजेंड में, यानी कि जैसे टू ट्वेंटी ट्वेंटी फोर है, टू थाउजेंड में वो अब वो इलाज हुआ था मेरा।
हम्म मतलब छह इंच की सिरिंज पीठ में लगाई, और वो भी आपने बताया था स्क्रीन देखते हुए, वो स्क्रीन देखते थे, दो स्क्रीन देखते थे, वो इधर इंजेक्शन लगाते थे।
सिरिंज डाल पीठ में लगाए, हाँ दो स्क्रीन टीवी जैसे, हाँ दो स्क्रीन पे भी गलत जगह ना लग जाए।
कितना दर्द भयंकर होगा आपको।
हाँ एट डॉक्टर्स होते थे अंडर सुपरविजन, एम्स का ओटी होता था।
हम्म
तो फिर वो हुआ है मेरे साथ। उसी साल में दिसंबर में भी कुछ किया गया, मुझे फिर से याद नहीं है, साल दो हज़ार ही चल रहा था। उसी दौरान उसी साल में अप्रैल और दिसंबर के बीच में सितंबर में मुझे बैक एक भी आई थी ज़बरदस्त।
हम्म अच्छा,
उसके लिए बीच में वहाँ पे एम्स में मुझे हाइड्रोथेरेपी वगैरह के लिए भी जाया जाता था।
अब मैं मैं यहाँ एक दूसरी चीज अब शेयर करना चाहूंगा।
जी।
आप बच्चों को क्या मैसेज देना चाहोगे आज के लिए?
मैं बच्चों को या आजकल की जनरेशन या किसी को भी ये मैसेज देना चाहूँगी अपनी तकलीफ़ के थ्रू कि अनबिलीवेबल डाइटिंग ना करें। और uh, जैसे हर एक का अपना एक काठी होती है, अपना बॉडी कॉन्स्टिट्यूशन होता है, तो किसी को मतलब सभी को फ्रूट्स वेजिटेबल्स जैसे भगवान ने बना के भेजा है कि कलर्ड फ्रूट्स कलर्ड वेजिटेबल्स, घी ज़रूर खाना चाहिए क्योंकि घी बॉडी को लुब्रिकेट करेगा।
और वो पर वो घी घी हाँ समझना, ये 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 वो कह रही है जो सफर किया है इसने।
बिल्कुल, इसलिए।
और ये जी, और नहीं बच्चों को और क्या ध्यान रखना है?
और घी से क्या होता है, इंटेस्टाइन्स में बच्चों को कि अनड्यू जिम और exercise नहीं अगर करना है, क्योंकि मसल TRAINING वेट TRAINING भी बहुत ज़रूरी है, तो उसके लिए भी अंडर गाइडेंस ही करें, क्योंकि हर एक की अंडर गाइडेंस।
हाँ, अंडर गाइडेंस, मतलब ऐसा नहीं कि पोषक तत्व, इनको आपको हुआ क्या है जो मैंने एक लाइन में बोला, पोषक तत्वों की कमी,
मेरे को हाँ मेलनरिशमेंट है, पोषक तत्व, हाँ
मालनरिशमेंट हुआ है इनके साथ, और इसीलिए इनका हाल ये हो गया। अब जरा नजदीक से थोड़ा दिखा दो, फिर इनको बाकी मैसेज दूंगा। जरा इनके चरण ये ऐसे हो गए, ये देखो कौन सा पैर आपको मुड़ता नहीं है, थोड़ा दिखाओ।
ये भी
ये देखो, ये देखो पूरा ये चप्पल के निशान बन गए हैं, और ये पूरा हाथी पांव हो गया, इसको हाथी पांव बोलते हैं, है ना, एलिफेंट लेग बोलते थे इसको।
लिम्फेडीमा इंग्लिश में, हाँ जी लिम्फेडीमा।
हम्म मतलब पूरा जो है ना एडिमा इतना बड़ा हो गया है कि इसको रिड्यूस करना बहुत मुश्किल है। ये मेरे पास आई और इनकी बातचीत सुनकर मुझे ऐसा लगा कि ये कहानी मेरे देश की जो गर्ल्स हैं उनको ये संदेश जरूर जाना चाहिए। और ये संदेश क्यों, इस उम्र में इन्होंने सफर किया है, और मैंने देखा है स्कूल्स कॉलेज में जाकर के बहुत बड़ी तादाद में गर्ल्स अपने को पतला करना चाह रही होती हैं। क्यों? वो लुक अच्छी नजर आनी चाहिए, फ्रेंडशिप में वो अच्छी नजर आनी चाहिए, यही सब मामला दिमाग में चलता रहता है और उसके चक्कर में वो अपने को बर्बाद कर लेती हैं। ये इन्होंने आज ये आकर आपके सामने इसीलिए कह रही हैं क्योंकि मेरे देश की और गर्ल्स बर्बाद नहीं होनी चाहिए।
बिल्कुल बर्बाद नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ऐसे ही तो चाहती हो आप, इसीलिए तो आप वीडियो शेयरिंग दे रही हो।
मैं I should be an example for you know people should not.
जी बिल्कुल। और ये एक नहीं है, मैंने हजारों देखी है ऐसे जिन्होंने डाइटिंग करके, मतलब कोई भी कॉन्सेप्ट पे बाहर जिस किसी ने भी फितूर बता दिया ऐसी डाइटिंग कर ले, वैसी डाइटिंग करके जो हालत बनाई, उनमें से मैंने अनेक सबको देखा। मुझे लगा आज इनको निवेदन किया कि आप अपने अपने व्यूज, अपनी एक्सपीरियंसेस, आपके अपने पेन, आपकी अपनी सफरिंग आप सबके सामने शेयर करो। इसीलिए ये वीडियो आपके लिए स्पेशल बनाई है। आपके घर घर के अंदर कोई गर्ल है, आप उसको शेयर करो। आप खुद गर्ल हैं तो अपनी फ्रेंड्स को शेयर करो। आपके फ्रेंड्स में कुछ गर्ल्स हैं, उन सबको शेयर करो, क्योंकि आज कॉमन गर्ल्स अपने डाइट को लेकर के बहुत ज्यादा सेंसिटिव है, बहुत ज्यादा सेंसिटिव है। और वो क्या कर रही होती है कुछ नहीं पता, कहीं से कुछ सुन लेती है और उस पर काम करती है। न्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी हो जाती है, पोषक तत्वों की डेफिशिएंसी हो जाती है, उसके बाद इंजेक्शन, बीमारी, हॉस्पिटल, सारी जिंदगी। आज आपको चैन है क्या?
नहीं, बिल्कुल नहीं है, सोना भी मुश्किल हो जाता है।
है? आपके पास पैसा पर्याप्त होगा लेकिन चैन आपके पास नहीं है।
चैन नहीं है, चैन नहीं,
जिस चैन के लिए पैसा हम चाहते हैं कि पैसा आए, हम चैन के लिए पैसा चाहते हैं। जिंदगी को एंजॉय कर पा रही हो क्या?
नहीं बिल्कुल नहीं।
नहीं कर पा रही हैं। जिंदगी को एंजॉय करने के लिए पढ़ाई और सब कुछ किया, दिल्ली के बहुत अच्छे स्कूल से इन्होंने अपनी एजुकेशन ली, लेकिन शरीर के मामले में स्कूल ने भी इनको गाइड नहीं
कार भी सब चला सकती हूँ, कोई भी कार, लेकिन डॉक्टर्स ने मना कर रखा है, मना कर दिया।
मना कर दिया है आज। और ये कोई इनकी पचासी साल उम्र है क्या, नब्बे साल उम्र है क्या? अभी तो आधी जिंदगी बची है, पचास साल गए, पचास साल जिंदगी बची है, कैसे ढोएंगी?
तिरपन
इसीलिए मेरा आपसे निवेदन है, आप ऐसी गलती मत करना। मैंने अनेक वीडियो डाइट को लेकर के दिए हैं, वजन कम करने के लिए दिए हैं, सिंपल टेक्निक्स दिए हैं। तो घी भी खाना होता है, आवश्यक सारे फल, सब्जियां, दाल, मौसम के सब चीजें खानी होती हैं, वो सब खाइए और अपने को फिट रखिए।
बिल्कुल, मौसमी खाना
इनके संदेश को अधिकतम लोगों को जरूर पहुंचाइए। Thank you so much. और आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने लोगों को बहुत अच्छी शेयरिंग दी है।
जी।
Thank you so much.
Thank you so much, thank you.
कंधा दर्द, गर्दन दर्द, कमर दर्द, गैस, एसिडिटी, migrane बहुत सारे रहते हैं। और अगर घुटनों की बीमारी आ गई तो एक एक कदम पहाड़ जैसे लगने लगता है और जिंदगी बोझ बन जाती है। बीमारी की कोई उम्र नहीं है। aarogyapeeth लाया है बिना दवा, बिना साइड इफेक्ट के इतनी भयंकर बीमारियों को रिवर्स करने का जबरदस्त तरीका wellness neurotherapy. तो देर किस बात की, अभी फोन उठाओ, कॉल करो और अपने रोगों से, अपनी बीमारियों से परमानेंट छुटकारा पाओ।